अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे welcome कहती हूँ। आज जो हम प्ले पढ़ने जा रहे हैं उस प्ले का नाम है Pygmalion, जो कि G B Shaw ने लिखा है। Pygmalion जो है G B Shaw का बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले है, क्योंकि इसी प्ले की बेस पे G B Shaw बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे। इन्होंने पॉपुलैरिटी कमाई थी इस प्ले की बेस पे। अब हम इस प्ले को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये Pygmalion जो टाइटल है ये कहाँ से लिया गया है, क्योंकि G B Shaw जो हमारे राइटर है ना, मॉडर्न ड्रामाटिस्ट, ये कोई भी टाइटल बगैर किसी वजह के नहीं लिखते और ना ही ये कोई भी टाइटल ऐसा चूज़ करते जिसका कोई सिग्निफिकेंस ना हो। इनके टाइटल की बेस पे कोई ना कोई रीज़न ज़रूर होती है टाइटल के सिलेक्शन की बेस पे। तो इन्होंने विदाउट एनी सीरियस इंटेंशन जो है ना ये टाइटल नहीं लिया होगा, कोई ना कोई सीरियस पर्पस ज़रूर होगा इस टाइटल लेने का। तो टाइटल की सिग्निफिकेंस की बात करते हैं। Pygmalion जो है ये टाइटल कहाँ से गया लिया गया? ओविड नाम का एक पर्सन था, ठीक है, एक रोमन पोइट था, उसकी पोइट्री का नाम था, उसकी नैरेटिव जो पोइट्री थी उसका नाम था मेटामॉर्फोसिस। ये जो लैटिन नैरेटिव पोएम थी ना मेटामॉर्फोसिस, उसके अंदर हमारे पास एक करेक्टर आता है Pygmalion का। तो ओविड की जो the Metamorphosis है उसकी बुक टेन के अंदर हमारे पास Pygmalion का एक करेक्टर आता है। Pygmalion जो है ना ये एक सेपरेट स्कल्प्टर था जिसने एक आइवरी के साथ एक कार्विंग की थी, एक स्कल्पचर की, ठीक है, और वो स्कल्पचर बहुत ही अट्रैक्टिव था और उस अट्रैक्टिवनेस की बेस के ऊपर ये करैक्टर जो था बहुत ज़्यादा फेमस हो गया। कौन? Pygmalion. तो Pygmalion ने जो स्कल्पचर कार्व किया था ना, जिसको बनाया था, वो एक वुमेन का था जिसको उसने आइवरी से बनाया था। तो ओविड के अकॉर्डिंग Pygmalion ने क्या देखा? Pygmalion ने देखा कि प्रोपिटाइडस है, प्रोपोइटाइडस, जिनको प्रोपोइटाइड्स भी कहते हैं, मैंने यहाँ पे स्पेलिंग लिखे हैं, आप देख सकते हैं प्रोपोटाइड्स। ये जो प्रोपोइटाइड्स है ना, ये प्रोपोइटस की बेटियां हैं, ठीक है, ग्रीक मिथ के अकॉर्डिंग। और ये जो प्रोपोइट प्रोपोइटस की जो बेटियां हैं ना, ये जो इनकी डॉटर हैं, ये सब के सब प्रोस्टिट्यूट में कन्वर्ट हो गई हैं। तो इस बेस पे, इनके इस एक्ट की बेस पे Pygmalion जो है वो डिक्लेयर करता है he was not interested in women. लेकिन बाद में क्या होता है? बाद में ऐसा होता है कि ये देखता है कि इसका जो बनाया हुआ स्टैचू है वो कितना ब्यूटीफुल और कितना रियलिस्टिक है, इसको अपने बनाए हुए स्टैचू से ही प्यार हो जाता है, ठीक है। तो Pygmalion की माइथोलॉजी ये है और इसी मिथ से ये G B Shaw ने टाइटल लिया है Pygmalion, जो कि बहुत ही सिग्निफिकेंट है। और बहुत दफ़ा एग्जाम में ये क्वेश्चन भी किया जाता है कि discuss the plot of the play in relation to the Pygmalion myth. तो आपको क्लियर हो चुका होगा कि Pygmalion मिथ है क्या, और यही एलिमेंट जो है इस मिथ के हम लोगों को इस स्टोरी के अंदर भी मिलेंगे।
तो अब हम बात करते हैं अपने मेन टॉपिक की जो हम इस वीडियो में कवर करने जाएंगे, जो कंटेंट्स होंगे उसमें नंबर वन हम बात करेंगे राइटर के इंट्रोडक्शन की, नंबर टू इस प्ले के हम लोग की फैक्ट्स को देखेंगे, नंबर थ्री पे हम लोग करेक्टर लिस्ट की बात करेंगे, नंबर फोर पे हम लोग समरी का क्रिटिकल एनालिसिस के साथ देखेंगे और समरी को पूरा देखेंगे विद कोटेशंस, फिर हम थीम्स की बात करेंगे और फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो टाइम को वेस्ट किए बगैर हम स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं हम लोग हमारे राइटर जी बी शॉ की। जी बी शॉ जो है ये 1856 में पैदा होते हैं और 1956 50 में इनकी डेथ हो जाती है, 1856 टू 1950। और इनकी बर्थ होती है डबलिन आयरलैंड के अंदर और ये पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं। इनकी अपब्रिंगिंग जो है वो पुअर फैमिली में होती है। जी बी शॉ जो है ये मॉडर्न ड्रामाटिस्ट के ग्रेटेस्ट ड्रामाटिस्ट कंसीडर किए जाते हैं और इसके अलावा ये एक लिटरेरी क्रिटिक भी थे, एक सोशलिस्ट स्पोक्समैन भी थे और ट्वेंटियथ सेंचुरी के लीडिंग फिगर काउंट होते हैं, स्पेशली ट्वेंटियथ सेंचुरी थिएटर के। जी बी शॉ जो थे एक फ्री थिंकर थे, ये डिफेंडर ऑफ वुमेन राइट भी रहे हैं और इन्होंने एडवोकेट किया इक्वालिटी ऑफ इनकम को भी। हम कह सकते हैं ये फेमिनिस्ट राइटर भी थे और ये मार्क्सिस्ट राइटर भी थे, क्योंकि जब वुमेन राइट की बात आ जाए तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली फेमिनिज्म की थ्योरी को एसोसिएट किया जाता है और जब एडवोकेट किया जाए इक्वालिटी ऑफ इनकम को तो वहाँ पे मार्क्सिज्म की थ्योरी को एसोसिएट किया जाता है। 1925 में इनको नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर मिला था। शाह ने ऑनर को तो एक्सेप्ट कर लिया था लेकिन इन्होंने पैसा लेने से इनकार कर दिया था। जब ये पंद्रह साल के थे तब इन्होंने जूनियर जूनियर क्लर्क के तौर पे काम किया था, लेकिन 1876 के अंदर ये आयरलैंड छोड़कर लंदन को चले गए थे और वहाँ पे जाके इन्होंने अपना लिटरेरी करियर स्टार्ट किया था। सबसे पहले अपने लिटरेरी करियर के अंदर इन्होंने नॉवल लिखना शुरू किए थे, लेकिन नॉवल से इनको कोई ज़्यादा इंकरेजमेंट नहीं मिली थी। फिर इसके बाद इन्होंने डिबेट्स में पार्ट करना शुरू कर दिया था, हर किस्म की डिबेट के अंदर, और इन्होंने डिबेट के अंदर अपना एक ग्रेटेस्ट नेम बनाया और ग्रेटेस्ट डिबेटर इन इंग्लैंड काउंट होने लगे। फिर इसके बाद इन्होंने कार्ल मार्क्स को रीड किया और कार्ल मार्क्स को रीड करने के बाद ये सोशलिस्ट बन गए। और इसके बाद इन्होंने 1884 के अंदर फैबियन सोसाइटी ज्वाइन कर ज्वाइन कर ली थी, which was responsible for creating the British Labour Party. G B Shaw के बारे में फर्दर बताने से पहले मैं आपको कार्ल मार्क्स का थोड़ा सा बता दूँ, क्योंकि मैंने कार्ल मार्क्स का नाम लिया था। तो कार्ल मार्क्स कौन थे? कार्ल मार्क्स जो थे ये एक मार्क्सिस्ट थे। इन्होंने मार्क्सिज्म की थ्योरी को इंट्रोड्यूस करवाया था। और मार्क्सिज्म की थ्योरी क्या थी? मार्क्सिज्म की थ्योरी बात करती थी अपर एंड लोअर क्लास की, कि जो अपर और लोअर क्लास है दे मस्ट बी इक्वल, ठीक है, उनको वो इक्वल होने चाहिए और उनको इक्वली ट्रीट करना चाहिए। उन्होंने कहा था जो बोर्जुआ हैं मीन्स टू से जो अपर Class है वो थ्रू एंड थ्रू प्रोलिटरेट को एक्सप्लॉइट कर रही है। प्रोलिटरेट मीन्स लोअर Class को। तो अपर Class शुरू से ही लोअर Class को एक्सप्लॉइट कर रही है और अगर जो लोअर Class है अपने राइट्स हासिल करना चाहती है तो उसको रिवोल्ट करना होगा अपर के अगेंस्ट। और साथ ही साथ कार्ल मार्क्स ने ये भी कहा कि हर जायज़ और नाजायज़ मीन्स यूज़ करके लोअर Class अपने राइट ले सकती है। तो कार्ल मार्क्स एक सोशलिस्ट थे और इसी बेस पे जो हमारे राइटर जी बी शाह हैं ये भी सोशलिस्ट बन गए थे आफ्टर रीडिंग कार्ल मार्क्स। तो कार्ल मार्क्स के इन्फ्लुएंस के अलावा इसके ऊपर दो दूसरे राइटर्स भी थे जिसका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुआ था। एक थे हेनरिक इब्सन जो कि नॉर्वेजियन ड्रामाटिस्ट थे और दूसरे थे फ्रेडरिक नित्शे जो कि जर्मन फिलोसोफर थे। तो मैं इब्सन और नित्शे के इम्पैक्ट को रिलेट करने के से पहले आपको थोड़ा सा जी बी शाह के रिलीजन के बारे में बताऊंगी कि इसका पहले रिलीजन क्रिश्चियनिटी था और बाद में ये एथीस्ट बन गया था। इसी तरह जो फ्रेडरिक नित्शे है ना, ये एक जर्मन फिलोसोफर था जो कि एक निहिलिस्ट था। निहिलिस्ट मीन्स कि जो खुदा को नहीं मानता, जो अथॉरिटी को नहीं मानता, जो गॉड की एग्जिस्टेंस को एडमिट नहीं करता, ठीक है। तो same is the case with the G B Shaw जो कि पहले क्रिश्चियन था, बाद में वो एथीस्ट बन गया था, नॉन बिलीवर ऑफ गॉड बन गया था due to influence of Nietzsche. और अगर अब हम हेनरिक इब्सन की बात करें तो हेनरिक इब्सन एक फेमिनिस्ट राइटर था जो कि फेमिनिज्म को बहुत प्रमोट करता था, वुमेन राइट को बहुत प्रमोट करता था और यही इन्फ्लुएंस हम लोगों को जी बी शॉ के अंदर भी नज़र आता है। अब इसके अलावा अगर हम जी बी शाह के वर्क्स की बात करें तो उन्होंने musical criticism, novels, short stories, plays, essays, debates, dramas सब कुछ लिखा, ठीक है, ये सब कुछ लिखा उन्होंने। और ये ज़्यादा फेमस किस बेस पे हुए? प्लेस के बेस पे फेमस हुए और इसीलिए इनका नाम जो है वो मॉडर्न ड्रामाटिस्ट की लिस्ट के अंदर टॉप पे आता है। अगर हम इनके राइटिंग की थीम्स की बात करें तो जो थीम्स हैं ये मेनली डील करते हैं Language एंड स्पीच को, अपीयरेंस एंड आइडेंटिटी को, सोशल Class एंड मैनर्स को, एजुकेशन एंड इंटेलिजेंस को, फेमिनिटी एंड जेंडर रोल्स को, ट्रांसफॉर्मेशन को। अगर हम मोस्टली इनकी राइटिंग के जो ट्रेंड है उसकी बात करें तो ये प्रॉब्लम प्लेस लिखते हैं। प्रॉब्लम प्लेस के अलावा ये एंटी रोमांटिक कॉमेडी लिखते हैं। एंटी रोमांटिक कॉमेडी जो होती है वो नेचुरली बाइंड करती है रियलिटी के साथ और कोई भी इमेजिनेशन और आइडियलिज्म का स्कोप नहीं देती इसके अंदर। इन शॉर्ट ये एक रोमांटिक कॉमेडी नहीं होती बल्कि एक कॉमेडी होती in the shape of an anti romance.
ये कन्वेंशनल मटेरियल के ऊपर बेस नहीं करती, जैसा कि love affair, sentiment, sighs, passions वगैरह वगैरह, रीयूनियन, ये उनके ऊपर नहीं बेस करती, बल्कि इसका एक पर्पस, सीरियस पर्पस होता है। ये रियलिस्टिक होती है और रियलिज्म पे बेस करती है। ये जितने भी रिफॉर्मेशन की जो सीरियस प्रॉब्लम्स होती हैं उनको अंडरलाइन करती है और जितने भी एज के प्रॉब्लम्स होते हैं ना, ये उसको डील करती है। इसी बेस पे जो हमारे जी बी शॉ राइटर हैं, ये एज आ रिफॉर्मर भी बहुत ज़्यादा फेमस हैं और मोस्टली जो इनका वर्क होता है ना, वो इनके जो मोस्टली वर्क्स हैं वो सोशल सटायर भी हैं, जिसके अंदर सेट्रिकल एलिमेंट्स यूज़ किए हैं। सटायर मीन तंज किया हुआ है सोसाइटी के ऊपर। और इनके प्ले की जो मैंने टेक्निक बताया था प्रॉब्लम प्ले, तो ये प्रॉब्लम प्लेस लिखते हैं जिसके अंदर अगेन सेम बातें, प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करते हैं। जैसा कि हम लोग Pygmalion के अंदर देखेंगे problem of education, problem of pronunciation and उसके अलावा problems of accent etcetera etcetera. तो ये सब कुछ हमें नज़र आएगा इस प्ले के अंदर भी, क्योंकि ये एक सोशल रिफॉर्मर है, तो इसलिए प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करेंगे अपने प्लेस के अंदर।
इनके हम अगर मेजर वर्क्स की बात करें तो हमारे पास फाइव नॉवेल्स, उनमें से कुछ जो नॉवेल्स के नेम है मैं बता देती हूँ आपको। एक Immaturity and Unsocial Socialist, Love Among the Artist, और शॉर्ट स्टोरीज हैं जो उनका मैं नाम बता दूँ, The Black Girl in Search of God जो कि 1932 में पब्लिश्ड हुआ था, और इसके अलावा द मिराकुलस रिवेंज, ठीक है, ये भी जो है ना इनके दो शॉर्ट स्टोरीज़ बहुत फेमस शॉर्ट स्टोरीज़ हैं। मैं सिर्फ मास्टरपीस के नेम बता रही हूँ आपको। इसके अलावा इनके बहुत ज़्यादा प्लेज हैं, बहुत ज़्यादा वर्क्स हैं, नॉवेल्स हैं। और अगर हम प्लेस की बात करें तो उन्होंने 63 के राउंड अबाउट प्लेस लिखे थे और इससे भी कुछ ज़्यादा हैं। उनमें से कुछ जो प्लेज हैं जो फेमस प्लेज, कैंडिडा जो कि 1894 में पब्लिश्ड हुआ था, मैन एंड सुपरमैन जो कि 1902 में पब्लिश्ड हुआ था, द डॉक्टर्स डिलेमा जो कि 1906 में सिक्स में पब्लिश्ड हुआ था, गेटिंग मैरिड जो कि 1908 में पब्लिश हुआ था, Pygmalion जो कि 1912 में पब्लिश हुआ था, और मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट फेमस प्ले है इनका Arms and the Man. Arms and the Man के अलावा ऑन द रॉक्स जो कि 1933 में पब्लिश्ड हुआ था। तो ये इनके मोस्ट फेमस प्लेज हैं। इसके अलावा भी इनके बहुत ज़्यादा प्लेज हैं जो कि फेमस हैं। इनकी 22 एसेज हैं जिनमें से कुछ फेमस एसेज के नेम हैं ऑन गोइंग टू चर्च जो कि 1905 में पब्लिश हुआ, मैक्सिम्स ऑफ रेवोल्यूशनिस्ट्स जो कि 1903 में पब्लिश हुआ, एसेज इन फैबियन सोशलिज्म जो कि 1931 में पब्लिश हुआ था। ठीक है, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट एसेज हैं। राइटिंग स्टाइल की हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हुए हैं। थोड़ी सी बात मैं उसके अंदर एडिशन करते हुए आपको बता दूं कि इन्होंने कहा my way of joking is to tell the truth, it's the funniest joke in the world. और ये मतलब अपनी राइटिंग में जब ये कॉमिक एलिमेंट यूज़ करते हैं ना, ये बेसिकली रियलिटी बताने के लिए यूज़ करते हैं। और इनके बारे में कहा जाता है mixture of serious topics and amusement, he made people laugh. ठीक है, और ये जो है ना अम्यूज़मेंट के एलिमेंट्स यूज़ करके, कॉमिक एलिमेंट यूज़ करके लोगों को हंसा तो देते हैं, लेकिन एक्चुअली में ये करती है सीरियस प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करते हैं अपनी राइटिंग के अंदर। थीम्स मैं बता चुकी थी आपको, थोड़ा सा अगेन उसके अंदर हाईलाइट कर दूं कि कौन से मेन इश्यूज़ को डिस्कस करते हैं। एजुकेशन को, मैरिज को, रिलीजन को, गवर्नमेंट को, हेल्थ केयर को एंड Class प्रिविलेज सिस्टम को। ठीक हो गया, इनको ये डिस्कस करते हैं अपनी राइटिंग में। तो यहाँ पे हमारा जी बी शॉ का मेन इंट्रोडक्शन हुआ कंप्लीट। अब हम बात करते हैं अपने नॉवल की कि इसके की फैक्ट्स क्या हैं। नंबर वन, इसका टाइटल जो है वो Pygmalion है। ये 1912 में लिखा गया था और लंदन में लिखा गया था। इसकी पब्लिकेशन डेट भी 1912 ही है। जिस लिटरेरी पीरियड के दौरान लिखा गया वो विक्टोरियन पीरियड चल रहा था, लेकिन अपनी टेक्निकलिटी के बेस पे, राइटिंग के बेस पे ये मॉडर्न फिक्शन में आ जाता है, सॉरी मॉडर्न ड्रामा में आ जाता है। इसका यानरा ड्रामा है, कॉमेडी है, कॉमेडी ऑफ मैनर्स है। इसकी सेटिंग लंदन दिखाई गई है स्टोरी के अंदर। और जो जी बी शॉ हैं, इस बेस पे, इस प्ले की बेस पे इनको मिला था ऑस्कर प्राइज़ लिटरेचर के अंदर। He won the Oscar Prize for his work on a film adaptation of Pygmalion. और इसी बेस पे, इसी प्ले की बेस पे जी बी शॉ को नोबेल प्राइज़ भी मिला था। और नोबेल प्राइज़ को पहले तो उन्होंने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया था, लेटर लेकिन लेटर ऑन इन्होंने अपना माइंड चेंज कर दिया और उसके बाद नोबेल प्राइज़ को एक्सेप्ट कर लिया था, बट इन्होंने जो प्राइज़ मनी दी गई थी उसको लेने से रिफ्यूज़ कर दिया था। तो ये की फैक्ट्स थे हमारे Pygmalion प्ले के। अब हम बात करते हैं करेक्टर लिस्ट की। वन बाय वन हर करेक्टर को हम डिस्कस करते हैं। पहला करेक्टर हमारे पास लीज़ा का। लीज़ा जो है एक पुअर गर्ल है जिसको इसके पेरेंट्स ने फेंक दिया था बाहर, और उसके बाद जो है जब इसके पेरेंट्स ने बाहर फेंक दिया था तब इसने फ्लावर्स को सेल करना शुरू कर दिया था स्ट्रीट के अंदर। नेक्स्ट नेम है हमारे पास अलीज़ा डोलिटल का। ये एक्चुअली में लिज़ा ही है।
इसको जो हेनरी हिगिन्स है वो फोनेटिक्स सिखाता है। फोनेटिक्स सीखने के बाद जो है लीज़ा वो उसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन आ जाती है।
और तब उसका नेम चेंज होकर एलिजा डूलिटल बन जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास हेनरी हिजिन्स का करेक्टर जो कि प्रोफेसर है फोनेटिक्स का, और वो लिज़ा को ट्यूशन देता है। ठीक है, एक डेयर के तौर पे और एन और एज एन एग्जाम्पल और एज एन एक्सपेरिमेंट। ठीक है, एक्सपेरिमेंट के तौर पे, एक डेयर के तौर पे उसको एग्जाम्पल लिज़ा को पढ़ाना शुरू करता है। मीन्स टू से हेनरी जो है, हेनरी हिजिन्स, वो चैलेंज लेता है कि वो लिज़ा को पढ़ाएगा, ठीक है, और एक्सपेरिमेंट करेगा इसके ऊपर कि वो चेंज होती है कि नहीं होती है, और वो उसको कहता है मैं चेंज करके दिखाऊंगा लिज़ा को। इसके बाद नेक्स्ट करेक्टर हमारे पास Colonial Pickering का, जो कि एक इंग्लिश मैन है, ठीक है, हु सर्व्ड इन इंडिया, और वहाँ पे इसने लिंग्विस्टिक्स की फील्ड में काम किया है। ये एक परफेक्ट जेंटलमैन है जो कि हमेशा लिज़ा को बहुत ही काइंडनेस के साथ ट्रीट करता है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट करेक्टर है मिसेस हिजिन्स का। ये हेनरी की मदर है।
जो अपने बेटे के वाइल्ड वेज को डिसअप्रूव करती है और लिजा को अपने विंग्स में ले लेती है, यानी कि लिजा को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। फिर नेक्स्ट है हमारे पास मिसेस पायरस का करेक्टर। ये जो है हाउस कीपर है हिजन्स की और एक्सट्रीमली प्रॉपर और Class अवेयर लेडी है और ये हार्डली डिसअप्रूव करती है एक्सपेरिमेंट को, वो एक्सपेरिमेंट जो कि लिजा के ऊपर किया जा रहा है। फिर नेक्स्ट है, अच्छा ये एक्सपेरिमेंट जो कि लिजा के ऊपर किया जा रहा था। फिर नेक्स्ट करेक्टर हमारे पास Freddy का। Freddy जो है एक पुअर जेंटल यंग मैन है जिसको अलीजा से प्यार हो जाता है। फिर है Clara का करेक्टर। Clara जो है Freddy की सिस्टर है जो कि हिजन्स को मैरिजेबल रिगार्ड करती है। फिर फिर हमारे पास नेक्स्ट करेक्टर आता है मिसेस एंसफोर्ड हिल का, जो कि Freddy और Clara की मदर है। फिर नेक्स्ट करेक्टर है हमारे पास मिस्टर डूलिटल का, ये लिजा के फादर है
ये बहुत अम्यूज़ करते हैं हिजन्स को।
और ये एक अमेरिकन मिलीनियर है, उसकी डेथ के बाद आते हैं जिसको रिकमेंड किया होता है हिजन्स ने।
तो अभी तो ये करेक्टर का इंट्रोडक्शन था, जब हम स्टोरी देखेंगे तो आपको इन करेक्टर की प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग भी हो जाएगी और समरी भी अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अपनी समरी को स्टार्ट करते हैं।
समरी को स्टार्ट करने से पहले मैं ज़रा एक प्रोनाउंसिएशन ठीक करवा दूँ। मैं यहाँ पे हेनरी हिजन्स बोल रही थी ना, ये हेनरी हिगिंस है और ये मिसेस हिगिंस है, ठीक है, इसकी प्रोनाउंसिएशन हिगिंस है। तो अब समरी की तरफ आते हैं। जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो के बिल्कुल स्टार्ट में जब मैं टाइटल की सिग्निफिकेंस बता रही थी Pygmalion की, तो मैंने आपको एक स्टोरी बताई थी Pygmalion की, जो कि एक हमारे रोमन पोइट थे, उनका वर्क था, लैटिन वर्क था, उस लैटिन नैरेटिव पोइम से नाम लिया गया Pygmalion का और उसके रोल का मैंने आपको बताया था। और इसके अलावा एक और स्टोरी है जिसने राइटर को मोटिवेट किया है ये स्टोरी, ये प्ले लिखने में, वो स्टोरी है सिंड्रेला की। सिंड्रेला का तो आपको पता है सबको कि अपनी सौतेली माँ के साथ रहती थी और उसकी सौतेली माँ जो है उस पर बहुत ज़्यादा टॉर्चर करती थी, ठीक है। और उसके बाद जो है उस सौतेली माँ की कुछ असली बेटियाँ भी होती थी और वो अपनी बेटियों को हमेशा रिलैक्सेशन देती होती थी। इसी तरह का कुछ स्टोरी ना यहाँ पे रिलेट की गई है, ठीक है। तो बेसिकली ये दो स्टोरी जो है ना, मैंने आपको बताया था द मेटामॉर्फोसिस, ठीक है, और साथ में ये सिंड्रेला, इन दोनों स्टोरीज़ को लिया गया है और करेक्टर वहाँ से Pygmalion का और यहाँ से सिंड्रेला का, इन दोनों करेक्टर्स को लिया गया है। इन दोनों करेक्टर्स से इंस्पायर होके जो हमारा राइटर है उसने इस प्ले को लिखा है, जो कि थोड़े बहुत रिफ्लेक्शंस जो है ना स्टोरी के अंदर हम लोग को नज़र आएंगे। तो अब विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अपनी प्ले को स्टार्ट करते हैं। जब ये प्ले स्टार्ट होता है ना, तो प्ले के बिल्कुल स्टार्ट में बताया गया है कि इट इज़ रेनिंग नाइट, ठीक है, बारिश हो रही है और जो प्लेस है वो कोवेंट गार्डन है जो कि लंदन में है। 11 पीएम का टाइम है। Clara जो है वो कहती है कि Freddy को अभी तक कैब नहीं मिली, Freddy कैब लेने के लिए गया हुआ है।
और Freddy जो है ये कौन है? ये Clara का और साथ ही साथ जो है ना मिसेस एंसफोर्ड हिल्स, ठीक है, इनका रिलेशनशिप दिखाया गया है यहाँ पे। इन शॉर्ट तीन फैमिली मेम्बर है, मिसेस एंसफोर्ड हिल, Clara हिल और Freddy हिल्स। ये तीनों जो है ना, ये तीनों खड़े हैं कोवेंट गार्डन के पास।
और कोवेंट गार्डन में जब बारिश हो रही है ना, तो इनका जो भाई है, Clara का भाई है ना, वो वो लेने गया हुआ है कैब, ठीक है, एक लाइक कहते नहीं है ड्राइविंग के लिए, एक सफ़र के लिए, कन्वेंस के लिए कैब लेके जाना।
और जब Freddy कैब लेने गया ना, उसको कोई कैब नहीं मिली तो वो वापस आता है अपने मदर और अपनी सिस्टर के पास, ठीक है। उसकी मदर कौन है? उसकी मदर है मिसेस एंसफोर्ड हिल्स, ठीक है, उनके पास आता है और वो कहता है कि यहाँ पे कोई भी कैब नहीं है, कोई भी कैब नहीं मिल रही। और इसकी मदर और इसकी सिस्टर जो है वो Freddy को रिब्यूक करती हैं, गुस्से में डांटती हैं, ठीक है, और कहती हैं जाओ जाके दोबारा तुम कैब ढूंढ के आओ। और जब ये Freddy दोबारा कैब ढूंढने के लिए जाता है ना, तो इसकी जो टक्कर होती है ना वो Liza नाम की लड़की के साथ हो जाती है, ठीक है। जब ये Liza के साथ टकराता है तो Liza के हाथ में फ्लावर्स होते हैं। Liza कौन है? बेसिकली एक फ्लावर गर्ल है जो कि फूल सेल करती है। तो जब उससे टकराता है तो उसके हाथ से फूल जो है ना वो मिट्टी में गिर जाते हैं। फिर जब Liza कहती है ना कि तुमने मेरे सारे के सारे फूल ख़राब कर दिए हैं, तो उस टाइम पे ना जो Freddy की मदर है वो Liza को सिक्स पेंस देती है। और जो हमारे पास Liza है वो मनी जो है ना एक्सेप्ट कर लेती है Freddy की मदर से। और इसी दौरान जो है ना हमारे पास एक और करेक्टर आता है, इसका नाम क्लोनल पिकरिंग है। क्लोनल पिकरिंग जो है ना हमारे पास स्टेज के ऊपर अपेयर होता है और Liza जो है इसको अपने फ्लावर सेल करने की कोशिश करती है। जो क्लोनल पिकरिंग है ना वो इसको थ्री हैपन्स देता है। हैपन्स मीन्स ब्रिटिश कॉइन है, ठीक है, वो देता है इसको फ्लावर्स के रिटर्न के अंदर। एक बाय स्टैंडर होता है जो कि देख रहा होता है Liza को और वो Liza को एडवाइस करता है कि तुमने क्लोनल पिकरिंग से थ्री हैपन्स लिए हैं ना, तुम्हें चाहिए कि तुम अब इसको फ्लावर भी दो पिकरिंग को, क्योंकि मैंने देखा है एक आदमी है वो पिलर के पीछे खड़ा हुआ है और जो जो तुम कह रही हो ना वो सब कुछ लिख रहा है। इस पे Liza जो है ना बड़ा ज़्यादा हिस्टेरिकल हो जाती है, इमोशनल हो जाती है और कहती है कि she has done nothing, उसने कुछ भी रॉन्ग नहीं किया, she has done she has done nothing wrong. और उसको लगता है ये जो आदमी है ना बेसिकली पुलिस का एक बंदा है। और वो आदमी कौन होता है? वो आदमी हिगिंस होता है। तो वो जो आदमी हिगिंस है ना वो Liza को दिखाता है कि इसने लिखा क्या है एक्चुअली में, इसने कोई भी मिसडीड का रिकॉर्ड नहीं लिखा अपने पास, इसने जो लिखा वो तुम खुद पढ़ सकती हो। तो जब ये उसको वो लिखा हुआ रिकॉर्ड देता है तो उस टाइम पे Liza कहती है कि वो पढ़ नहीं सकती। फिर जो मिसेस मिस्टर हिगन है वो खुद उसको पढ़ के सुनाता है और रिप्रोड्यूस करता है what she has said in her exact accent.
तो दोस्तों यहाँ पे जो हिगिंस का करेक्टर है ना वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो करेक्टर जो हमने पढ़ा था ना Pygmalion, Pygmalion का रोल ये हिगिंस अदा कर रहा है। फिर हिगिंस जो है ना वहाँ पे जितने भी लोग खड़े हुए होते हैं उन सबको उनके एक्सेंट से गेस कर लेता है कि एक्चुअली में लोग जो है कहाँ से बिलोंग करते हैं, इनका होम टाउन क्या है। फिर लोग बड़ा अम्यूज़ होते हैं इसकी बातों से। और इसके बाद जो है ना हिगिंस विसल करके एक टैक्सी बुलाता है जिसमें Clara और उसकी मदर जो है ना वो बैठ के चले जाती हैं। ठीक है, अब स्टेज पे कौन है हमारे पास? Liza है, हिगिंस है और पिकरिंग है। Liza जो है वो अपने फ्लावर्स को उठाती है मट्टी से, जबकि हिगिंस जो है ना एक्सप्लेन करता है पिकरिंग को that he is able to guess where people are from because he studies phonetics. तो कहता है मैंने फोनेटिक्स पढ़ी हुई है, मैं फोनेटिक्स की बेस पे जो लोगों के एक्सेंट है ना वो जान लेता हूँ और एक्सेंट जान के मैं बताता हूँ कि लोग कहाँ से मिलते हैं। और बताता है कि मैंने पैसा कमाने के लिए ना मिलियंस जो है ना मिलीनियर्स लोगों को मैंने पढ़ाया हुआ है कि अपनी इंग्लिश वो इम्प्रूव कर सके।
तो जितने मिलीनियर्स हैं ना, यानी कि जो अरबपति होते हैं, खरबपति होते हैं, अच्छे खासे पैसे कमाने वाले, कहते हैं मैंने उनको उनकी इंग्लिश इंप्रूव करने में हेल्प आउट किया और उनसे मैंने पैसा कमाया हुआ है।
और फिर जब हिगिंस को पता लगता है कि जो पिकरिंग है ना ये इंडिया में रहा है और ये राइटर है ऑफ स्पोकन संस्कृत का, तो बड़ा खुश होता है हिगिंस, क्योंकि वो कहता है कि लाइक जाहिर सी बात है लिंग्विस्टिक्स का पर्सन मिल गया उसको जिसका नाम है पिकरिंग, और ये खुद भी लिंग्विस्टिक्स की फील्ड से बिलोंग कर रहा था, यानी कि फोनेटिक्स सिखाता था लोगों को। तो ये कहता है मैं एक्चुअली मैं प्लान कर रहा था इंडिया में आने की ताकि मेरी ऐसे मुलाकात से, ऐसे बंदे से मुलाकात हो सके, ठीक है, जिसको लिंग्विस्टिक्स पे कमांड हो। तो पिकरिंग जो है वो भी इक्वली एक्साइटेड होता है क्योंकि उसको रियलाइज़ होता है कि इसकी आखिर में मुलाकात ऐसे बंदे से हुई है जो कि क्रिएटर है हिगिंस यूनिवर्सल अल्फ़ाबेट का। फिर क्या होता है, फिर जो हिगिंस और पिकरिंग है ना ये दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं कि they will have a dinner together. ठीक है, तो they arrange to have dinner together. उस दौरान पे जो Liza होती है वो कोशिश करती है अपनी कि अपने जो फ्लावर्स हैं वो सेल कर दे पिकरिंग को, और कहती है कि मेरे पास ना इतना पैसा नहीं है, मैं जो ना लाइफ गुजारने के इतने काबिल नहीं हूँ, मेरे जो लाइक लाइफहुड है ना जो मैं अपनी लिविंग गुजार रही हूँ, ठीक है, वो बहुत मुश्किल से गुजर रहे हैं, मैं आउट ऑफ रेंट हूँ, ठीक है, शॉर्ट फॉर हर रेंट। वो कहती है मैंने अपना रेंट पे करना है तो तुम मुझे जो है ना थोड़ा अपना मेरी फ्लावर्स ख़रीद लो। तो इसके बाद जो है ना इसके बाद सुन के हिगिंस कहता है she can not be short for her rent because she said she had change for half a crown. और ये बात कहने की रीज़न क्या थी? ये बात कहने की रीज़न थी क्योंकि ये अब हिगिंस के रिकॉर्ड में आ चुकी है, क्योंकि हिगिंस ने इसके अबाउट लिख लिया हुआ है। तो जिसके बारे में हिगिंस लिख ले इसका मतलब वो बंदा अब क्या है, अब वो बंदा काफ़ी ज़्यादा अपर रैंक पे आ चुका हुआ है अकॉर्डिंग टू हिगिंस, ठीक है। हालांकि वो एक्चुअली में क्या है, वो पुअर ही है।
लिज़ा जो है ना डेस्परेशन के साथ अपनी बास्केट जो है ना वो उड़ाती है, तो जो उसी उसी दौरान ना चर्च की बेल बज जाती है। जब चर्च की बेल बजती है तो चर्च की बेल सुनने के बाद जो हिगिंस है वो इसकी बास्केट को पैसे से भर देता है, ठीक है, और फिर वो पिकरिंग के साथ स्टेज छोड़कर चला जाता है। इसी दौरान पे Freddy आता है कैब लेकर।
और वो देखता है कि उसकी मदर और सिस्टर तो वहाँ पे है ही नहीं, ठीक है। तो वो देखता है इसकी मदर और सिस्टर वहाँ पे नहीं है, तो अब ये सोचता है कि अब ये कैब के साथ क्या करे, ठीक है, क्योंकि इसकी मदर और सिस्टर तो ऑलरेडी छोड़कर चले गई हैं। लेकिन लिज़ा जो है उसको घर जाने के लिए कैब चाहिए होती है। तो लिज़ा जब कहती है ना मैं कैब ले लूँगी, तो कैब मैन जो है ना बड़ा डाउटफुल होकर लिज़ा की तरफ देखता है क्योंकि लिज़ा के जो कपड़े ना बड़े फटे से हुए हैं। तो उसके बाद लिज़ा कहती है मेरे पास पैसे हैं, ठीक है, और पैसे दिखाती है उसको। फिर वो उसके बाद कैब में बैठ जाती है और वहाँ से चले जाती है।
अब ये ये था हमारा इस प्ले का फर्स्ट एक्ट। और फर्स्ट एक्ट में हमने देखा हमारे पास जो मेजर कैरेक्टर्स हैं वो भी आ गए, ठीक है। राइटर ने मेजर कैरेक्टर्स को भी इंट्रोड्यूस करवा दिया, साथ ही साथ इसने सोशो इकोनॉमिक Class को भी दिखा दिया। इसने दिखाया सोशो इकोनॉमिक Class जो है वो सेंट्रल थीम है प्ले का, ठीक है। जब इसने बात की अपर एंड लोअर Class की, मिस्टर हिगिंस जो है वो अपर Class से बिलोंग कर रहे हैं और जो हमारे पास यहाँ पे लिजा थी वो लोअर Class से बिलोंग कर रही थी।
तो सोशलिस्ट होने की बेस पे यहाँ पे राइटर ने बड़े कनिंगली एक्सपोज किया है हमारे पास कि कैसे पावर ने ना डिवाइड कर दिया पुअर और रिच को। सेटिंग जो थी यहाँ पे राइटर ने लंदन की चूज़ की है और लंदन की सेटिंग चूज़ करके जो लंदन के अंदर Class डिस्क्रिमिनेशन है राइटर ने उसको भी हाईलाइट कर दिया यहाँ पे। और साथ ही साथ यहाँ पे हिगिंस को मेंशन करके राइटर ने ब्रिटिश Class कॉन्शियसनेस जो है ना एक्सेंट की बेस के ऊपर उसको भी हाईलाइट किया कि जो Class है ना ब्रिटिश Class, ब्रिटिश पीपल जो है वो कितना ईजिली एक्सेंट को जो है ना अंडरस्टैंड कर लेते हैं और एक्सेंट की बेस पे डिफ्रेंशिएट क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट थीम्स हाईलाइट हो रहे हैं, जैसा कि Class का थीम आ गया हमारे पास और सेकंड थीम हमारे पास Language का आ गया। और फर्स्ट एक्ट में हमारे पास एक और थीम आ गया वो है Professionalism का, जिसमें हमारे पास हिगिंस का प्रोफेशन और साथ ही साथ हमारे पास जो लिजा है उसका प्रोफेशन और साथ में हमारे पास पिकरिंग है उसका प्रोफेशन हाईलाइट हो गया। तो अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट एक्ट की, सेकंड एक्ट। फर्स्ट एक्ट के बिल्कुल एंड पे हुआ था कि लिजा जो है वो कैब में बैठकर स्टेज छोड़ के चले जाती है। अब जब सेकंड एक्ट स्टार्ट होता है तो उसमें देखते हैं कि नेक्स्ट डे है, इलेवन ए एम का टाइम है। हिगिंस और पिकरिंग जो है ना ये हिगिंस के प्लेस के अंदर है, यानी कि हिगिंस के घर में है, जो कि है विम्पोल स्ट्रीट में। अब इलेवन ए एम के टाइम पे हिगिंस और पिकरिंग इकट्ठे बैठे हुए हैं और जब ये इकट्ठे बैठे हुए हैं तो हिगिंस जो है ना वो पिकरिंग को अपना यूनिवर्सल अल्फ़ाबेट दिखाने लगता है and they are about to break for lunch. ये लंच के लिए ब्रेक लेते हैं। तो उसी दौरान जो है ना मिसेस पेरिस, मिसेस पेरिस जो है वो सर्वेंट है इनके घर के अंदर, कि इनके हिगिंस के घर के अंदर, वो लेके आती है लिजा को, वो दिखाती हैं कि लिजा आई है।
लिजा जब इसके पास आती है वो तो समवॉट ना थोड़ी बहुत क्लीन होती है, थोड़ी बहुत साफ़ सुथरी होती है, और वो बताती है कि यहाँ पे ना वो कैब के थ्रू आई है, और वो उसको कहती है कि तुम ना मुझे लैंग्वेज के लेसन सिखाओ, मैं तुमसे लैंग्वेज के लेसन सीखना चाहती हूँ। और वो कहती है मैं तुम्हें इसके लिए पे भी करूँगी उस पैसों में से जो तुमने रात को ना मेरी बास्केट में फेंके थे, ठीक है, मैं तुम्हें उसके एक्सचेंज में कुछ ना कुछ रिटर्न ज़रूर करूँगी, ठीक है। वो ये भी कहती है कि तुम उस टाइम पे ड्रंक थे, तुमने पिया होता जब तुमने मुझे पैसे दिए थे, ठीक है। और साथ में वो ये कहती है मैं लैंग्वेज जो है ना इसलिए सीखना चाहती हूँ कि मैं ना फ्लावर की शॉप बनाना चाहती हूँ और मैं वहाँ पे काम करना चाहती हूँ, और फ्लावर की फ्लावर की शॉप में काम करने के लिए मुझे एक प्रॉपर एक्सेंट रिक्वायर्ड है, ठीक है, ऐसा एक्सेंट जो कि बहुत जेंटल हो। और फिर इसको पढ़ाने का आइडिया है ना, यानी कि लिज़ा को पढ़ाने का आइडिया हिगिंस को इम्प्रेस करता है, यानी कि अच्छा लगता है, स्पेशली तब जब पिकरिंग जो है ना वो बेट लगाता है इससे कि तुम इसको नहीं पढ़ा सकते। तो ये कहता है कि मैं इसको एम्बेसडर जो बॉल आ रही है ना सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर अच्छी खासी इसको इंग्लिश सिखा दूंगा, एक्सेंट सिखा दूंगा, ठीक है। तो after Pickering bets him he could not pass her off as a lady at the ambassador's ball in six month. इसके बाद जो है ना ये कहता है कि हाँ मैं तो इसको पढ़ाऊँगा, ये मेरे लिए एक एक्सपेरिमेंट है, ये मेरे लिए एक बेट है, मैं तो करके दिखाऊंगा। फिर जो है लिज़ा को प्रॉपर ट्रेनिंग देना शुरू कर देता है मिस्टर हिगिंस। लेकिन लेसन स्टार्ट होने से पहले जो मिसेस पेरिस हैं वो कहती हैं, मिसेस पेरिस कौन थी, सर्वेंट थी मिस्टर हिगिंस के घर पे। वो कहती हैं कि लिज़ा जो है ना तुम्हें वापस जाना चाहिए अपने पेरेंट्स के पास, तुम्हें यहाँ पे नहीं रहना चाहिए। लिज़ा जो है रिप्लाई करती है कि उसके पेरेंट्स जो है ना उन्होंने इसको घर से निकाल दिया हुआ है, ठीक है, और she was old enough to make a living. अब पिकरिंग जो है प्रोटेस्ट करता है कि गर्ल जो है ना, ये लिज़ा गर्ल जो है इसकी कुछ ना कुछ फीलिंग्स हैं, हमें इसको सिखाना चाहिए। बट हिगिंस कहता है she has none at all, इसके पास कुछ भी नहीं है। लिज़ा जो है वो छोड़ के जाने लग पड़ती है। जब वो छोड़ के जाने लगती है तो हिगिंस जो है ना उसको चॉकलेट देता है और चॉकलेट देकर रोकता है। और लिज़ा को लगता है शायद इस चॉकलेट के अंदर जहर मिलाया हुआ है, तो इसका ये फेयर दूर करने के लिए जो हिगिंस है वो उस चॉकलेट को हाफ हाफ कर देता है और पहला वो हाफ खुद खाता है, फिर उसको बाकी का हाफ देता है। फिर हिगिंस कहता है कि अगर ये एक अच्छी स्टूडेंट साबित हुई तो इसको इसकी शॉप स्टार्ट करने के लिए पैसे खुद देगा। ये ऑफ़र एक्सेप्ट कर लेती है और उसके बाद जल्दी से मिसेस पेरिस के साथ जाती है ये, ताकि ये बाथ ले सके और फ्रेश हो सके, क्योंकि अभी ये डर्टी सी हालत में, गंदी सी हालत में, इतनी साफ़ सुथरी हालत में नहीं है, ठीक है, थोड़ा साफ़ सुथरा पहले के मुकाबले में, लेकिन है गंदी हालत में। तो जाती है, बाथ लेती है, फ्रेश होती है। उसके बाद जो मिसेस पेरिस है वो दोबारा से रूम के अंदर आती हैं और हिगिंस को कहती है कि तुम्हें प्रॉमिस करना होगा मुझसे कि तुमने लिज़ा के लिए एक रोल मॉडल के लिए एक्ट, रोल मॉडल के तौर पे एक्ट करना है तुमने, क्योंकि the training is to be about culture and manners rather than language alone. सिर्फ लैंग्वेज ही तुमने कल्चर एंड मैनर्स भी सिखाने हैं। इसी दौरान जो लिज़ा का फादर अल्फ्रेड डूलिटल आ जाता है।
जब अल्फ्रेड डूलिटल आता है ना तो वो हिगिंस जो है वो अमेज कर देता है अल्फ्रेड को by immediately guessing that his mother was Welsh. वो गेस कर लेता है कि इसकी मदर जो है ना वेल्श है। फिर उसके बाद अल्फ्रेड जो है वो क्लेम करता है कि वो अपनी बेटी को वापस लेने के लिए आता है। हिगिंस कहता है कि दैट शी इज़ अपस्टेयर्स. और इसके बाद हिगिंस का और अल्फ्रेड का बहुत लंबा आर्ग्यू होता है और उस आर्ग्यू के बाद जो अल्फ्रेड है वो कहता है कि मैं बुरा नहीं मनाऊंगा कि अगर वो मेरी जो बेटी है वो तुम्हारी प्रोस्टिट्यूट बन जाए, ठीक है, मुझे बस कुछ पैसे चाहिए, तुम मुझे पैसे दे दो, मैं चला जाऊंगा यहाँ से। वो उसे फाइव पाउंड्स मांगता है और कहता है मेरी बेटी को तुम रखो। हिगिंस जो है ना, हिगिंस जो अल्फ्रेड के करेक्टर से बहुत ज़्यादा इंप्रेस होता है और उसकी जो बातें जो इनकी कन्वर्सेशन चलती है ना उससे इंप्रेस होने के बाद ना इसके करेक्टर को लाइक करता है और उसको टेन पाउंड्स देता है। लेकिन अल्फ्रेड जो है सिर्फ और सिर्फ फाइव पाउंड्स लेता है उसमें से और कहता है दस बहुत ज़्यादा है, मेरे लिए पाँच ही काफ़ी हैं। पिकरिंग कहता है हिगिंस से कि तुम्हें चाहिए कि तुम इसकी बेटी से शादी कर लो। सॉरी, पिकरिंग कहता है अल्फ्रेड से कि तुम्हें चाहिए तुम अपनी बेटी की शादी कर लो। अल्फ्रेड रिप्लाई में कहता है कि हाँ वो विलिंग तो है कि वो खुद की शादी कर ले। अगेन सॉरी, पिकरिंग कहता है अल्फ्रेड से कि तुम खुद शादी कर लो क्योंकि अल्फ्रेड की वाइफ उसके साथ नहीं है। तो अल्फ्रेड रिप्लाई करता है कि ही इज़ विलिंग, वो करना चाहता है लेकिन वो चाहता है जिससे इसकी शादी हो ना वो अनमैरिड हो रहा तो मैं तब उससे शादी करूँगा, क्योंकि अगर वो अनमैरिड होगी तो वो उससे बहुत ज़्यादा नाइसर होगी, अच्छे से रहेगी उसके साथ। खैर इनकी कन्वर्सेशन के दौरान जो है लिज़ा वो स्टेज पे आती है, यानी कि इनके पास आती है। उसने एक स्टाइलिश जापानीज़ किमोनो पहना हुआ है, बहुत साफ़ सुथरी हो गया है ये, और अपने फादर से पूछते हैं कि क्या उन्होंने पहचाना है इसको। पिकरिंग और हिगिंस जो है ना बड़ा सरप्राइज़ होते हैं कि कितना ये मतलब कि क्लीन होने के बाद कितनी खूबसूरत, कितनी अच्छी लग रही है। इसके बाद अल्फ्रेड जो है वो चला जाता है यहाँ से और हिगिंस कहता है उसको कि तुम कभी कभार मिलने आ जाया करना यहाँ पे। फिर इसके बाद जो है ना मिसेस मिसेस पेरिस अनाउंस करती है कि जो न्यू क्लोथ्स है ना अलीज़ा के लिए वो आ चुके हैं, आके इनको ट्राई कर ले। वो बहुत एक्साइटेड होकर अपने क्लोथ्स को चेक करने के लिए जाती है और पिकरिंग और हिगिंस जो है वो रिमार्क करते हैं कि इनकी जॉब कितनी डिफ़िकल्ट होने वाली है। यहाँ पे एक्ट टू कंप्लीट होता है। हमने जब फादर को देखा यहाँ पे अलीज़ा के, बड़ा इंपॉर्टेंट वो फादर का अपीयरेंस था क्योंकि वो फादर की जो अपीयरेंस है वो मेंशन कर रही है अलीज़ा का बैकग्राउंड, के बैकग्राउंड जो है वो कितना मैटर करता है इस Class के अंदर, सोसाइटी के अंदर, कि फादर जो है कितनी पुअर Class से बिलोंग करता है और उस पुअर पुअर Class का जो इम्पैक्ट है वो थ्रू एंड थ्रू फैमिली पे भी होता है। और यहाँ पे हमारा जो लिज़ा का करेक्टर है वो भी नज़र आता है कि वो चाहती है सेल्फ़ इम्प्रूवमेंट, ठीक है। तो सेल्फ़ इम्प्रूवमेंट के लिए वो यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन की, फोनेटिक्स की क्लासेस लेने के लिए इसके पास आई है। तो इसमें हमारे पास कल्चर का थीम भी आ जाता है, सोसाइटी का थीम भी आ जाता है। इस पार्ट में हम लोगों ने मैरिज ऑफ एंड प्रोस्टिट्यूशन का भी थीम देखा कि उसके फादर ने इजीली कह दिया कि तुम उसको प्रोस्टिट्यूट कर लो।
और उसके अलावा हम लोगों ने इसके अंदर थीम देखा जेंडर का भी, ठीक है।
कि यहाँ पे मेल फीमेल को एक्सप्लॉइट करने के लिए आया था और ऑन the other hand हमने देखा एक फीमेल मिसेस पायरस है जो कि एडवाइस कर रही हैं हिगिंस को कि तुमने इसे नाइसली ट्रीट करना, तुमने इसे एक रोल मॉडल बन के दिखाना है।
इसके बाद हमारे पास एक्ट थ्री स्टार्ट होता है, जिसके अंदर हम देखते हैं कि few months later Mrs Higgins जो है ना, हिगिंस की मदर, ठीक है, वो एक लेटर लिख रही हैं मिस्टर हिगन को, सॉरी मिसेस हिगन जो है वो एक लेटर लिख रही हैं और वो जब लेटर लिख रही होती है अपने ड्राइंग रूम के अंदर तो इसको इसका बेटा जो है मिस्टर हिगन, सॉरी हेनरी हिगन, वो इंटरप्ट करता है। तो ये उसको डांटती हैं कि तुमने मुझे आकर क्यों क्यों इंटरप्ट किया है। और मिसेस हिगन ये भी कहती हैं कि जो इसका बेटा है ना वो इसके गेस्ट को डरा देता होता है, क्योंकि इस टाइम पे इसका बेटा चाहता है कि जो इसने लड़की का चैलेंज लिया था लिज़ा का, उसको अब इसके इनके गेस्ट से मिलवाए और इनके गेस्ट के सामने आकर वो रिएक्ट करे, उनसे इंटरेक्ट करे, और चाहता है कि कितना इसका चैलेंज कवर हो चुका है, कि क्या उनसे इंटरेक्ट कर पाती है कि नहीं पर, कर पाती। तो यही रिक्वेस्ट करने के लिए आया मिस हेनरी हिगन अपनी मदर से, और मिसेस हिगन कहती है मैं अपने मेहमानों को डराना नहीं चाहती, ठीक है, तुम जो है ना मेरे मेहमानों को डरा देते हो ये वाली बात कहकर, मैं नहीं डराऊंगी उनको, ठीक है। और ये बाद में बताता हूँ उनको कि ना मेरी बेट लगी हुई है पिकरिंग से, ठीक है, एलिज़ा के अबाउट, और मैं चाहता हूँ कि आप जो है ना चेक करें उसका एक्सेंट में कितनी इंप्रूवमेंट आई है। और यहाँ पे जो गेस्ट आते हैं हमारे पास, जो बिल्कुल एक्ट वन में इंट्रोड्यूस करवा दिए गए थे, मिसेस एंसफोल्ड हिल्ड हिल्स और साथ में Clara जो है, ये गेस्ट होते हैं जो हमारे पास एक्ट वन में इंट्रोड्यूस करवा दिए गए थे, वही इनके गेस्ट बन के आ रहे होते हैं मिसेस हिगिंस के। हिगिंस जो है इनको रिकॉग्नाइज कर लेता है, but he can not figure out where he has seen them before. साथ ही साथ Freddy भी आता है इनके। तो जब ये आते हैं तो इस दौरान पे एलिज़ा जो है उसको इंट्रोड्यूस करवाया जाता है इनके सामने। एलिज़ा को देखकर Freddy को ना एलिज़ा से प्यार हो जाता है, और फिर जो हेनरी हिगिंस है वो रियलाइज़ करते हैं कि ये सब के सब एक जगह कोवेंट गार्डन में मिले थे। फिर एलिज़ा जो है वो इनसे बातचीत करना शुरू कर देती है और इसको एलिज़ा को वार्निंग दी जाती है कि तुमने लिमिटेड टॉक करनी है उनके साथ, जो अपनी कन्वर्सेशन उसको लिमिटेड रखना है, और जब कन्वर्सेशन कर रही होती है उनसे अपनी आंट के अबाउट,
तो उनको डिस्क्राइब करते हुए ना कोई ना कोई मिस्टेक कर देती है। फिर इस मिस्टेक की बेस पे जो है ना हिगिंस अलीज़ा को धक्का देता है। Clara जो सोचती है ना that swearing is the new fashion and shocks her mother by saying bloody on the way out. फिर इनकी कन्वर्सेशन के बाद जो मिसेस हिगिन है, मिसेस हिगिंस जो है वो स्कॉल्ड करती हैं, गुस्सा करती हैं पिकरिंग पे और उनके बेटे के ऊपर कि तुमने जो है ना अलीज़ा अलीज़ा के साथ क्या किया है। वो सामने कहती हैं Their project, project with Eliza, while clever, cannot work because no skill in pronunciation or fancy dresses can change the subject matter of what Eliza talks about.
The content will trump the style, she will always give herself away. और मिसेस हिगिंस की तरह जो मिसेस पेरिस है वो भी डिसअप्रूव करती है इस फैक्ट को कि अलीज़ा इनके साथ घर में रहे, क्योंकि जो दोनों आदमी है ना ये अलीज़ा को डोल की तरह, लाइफ डोल की तरह, एक गुड़िया की तरह डिलीट ट्रीट कर रहे हैं। ये उसका मजाक उड़वा रहे हैं और उसके साथ खेल रहे हैं। और दोनों जो पिकरिंग और साथ ही साथ जो है हमारे पास हेनरी हिगिंस, ये प्रोटेस्ट करते हैं कि ये लोग ना अलीज़ा को सीरियस ले रहे हैं। और यहाँ पे एक चीज़ देख रहे हैं, वो लिज़ा थी ना जिसका नाम है लिज़ा, लिज़ा ले रही थी, अब वो अलीज़ा बन चुकी हुई है। ट्रांसफॉर्मेशन का थीम हमारे पास इसमें आ चुका हुआ है। तो कहते हैं वो सीरियस ले रहे हैं, हम लोग इसके टैलेंट को जो है ना सामने लाना चाह रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फिर ये एक्ट थ्री एंड हो जाता है और जिसके अंदर हमारे पास थीम आ जाता है ट्रांसफॉर्मेशन का, कि कैसे एक फ्लावर गर्ल से वो चेंज हो गई सोसाइटी लेडी के अंदर, लीज़ा इंटू अलीज़ा। फिर आता है हमारे पास एक्ट फोर, जिसके अंदर हमारे पास दिखाया गया कि at midnight at Higgins house. Higgins का हाउस कहाँ पे था हमारे पास? विम्पूल स्ट्रीट के अंदर। लीज़ा जो है बहुत पेल और टायर्ड दिख रही होती है और वो एंटर होती है ऑलमोस्ट ट्रेजिक टोन के अंदर, मतलब ट्रेजिक लुक होती है उसकी। पिकरिंग जो है ना, पिकरिंग और हिगिंस दोनों इग्नोर कर देते हैं अलीज़ा को और ना बातें कर रहे होते हैं वो लोग वेदर की, सॉरी वेदर की नहीं बात कर रहे होते, स्लीपर्स की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। दोनों इग्नोर करते हैं लीज़ा को and talking talking about where Higgins slippers are, ठीक है, हिगिंस के स्लीपर्स कहाँ पे हैं और क्या यहाँ पे कोई मेल आई हुई है या नहीं। और ये लोग ना गार्डन पार्टी पे, डिनर पार्टी पे, ओपरा में थे, जहाँ पे एलिज़ा ने हर एक को सक्सेसफुली ना फूलिंग बना दी, बेवकूफ़ बना दिया था। बेवकूफ़ किस तरह बना दिया था? अपनी अपीयरेंस से, लीज़ा से एलिज़ा में कन्वर्ट होके इसने हर एक को लाइक बेवकूफ़ बना दिया था कि अब ये क्या है, ये अपर क्लास से बिलोंग करती है, एक हाई फाई किस्म की लड़की है, ठीक है, ये कोई लोअर क्लास से पुअर क्लास की लड़की नहीं है। और हिगन कहता है कि मैं बहुत खुश हूँ कि मेरा एक्सपेरिमेंट जो है वो ख़त्म हो चुका हुआ है। और पिकरिंग कहता है कि कितना स्केरी था ना ये टास्क जिसको तुमने अच्छे से कर दिया, कि how good at it all Eliza is, she is better than the society ladies. Eliza जो कि हिगिंस के स्लीपर्स ढूंढ रही होती है, इनकी कन्वर्सेशन सुनने के बाद उसको ज़्यादा गुस्सा आने लग पड़ता है। हिगिंस जो है वहाँ से चला जाता है छोड़कर ये कह के कि एलिज़ा तुम लाइट्स जो है वो बंद कर देना। और मिसेस पेरिस जो है उनसे कहता है कि आप ना कॉफ़ी बना दें मॉर्निंग में। फिर हिगिंस जो है वापस आता है अपने स्लीपर्स देखने के लिए और एलिज़ा जो है ना इसको उठा के फेंकती है इसकी तरफ। और एलिज़ा गुस्से से कहती है she does not know what to do with herself now that she has won the bet. तो हिगिंस कहता है तुम ओवर रिएक्टिंग कर रही हो, और कहता है तुम सोने के बाद ना बेहतर महसूस करोगी, और कहता है तुम काफ़ी अट्रैक्टिव हो तो कोई तुमसे शादी ज़रूर कर लेगा। फिर एलिज़ा कहती है कि she was above selling herself when she was a working class woman, she merely sold flowers instead of her body. Higgins जो उसको रिप्लाई करता है her moral judgement against marriage is unfair.
फिर गुस्से से ये अपनी अंगूठी फायर प्लेस में फेंक दी जो कि इसको हिगिंस ने दी होती है। हिगिंस जो है गुस्से में आके कमरा छोड़ के चला जाता है। फिर उसके बाद ये ऐश के अंदर फायर प्लेस के अंदर उस रिंग को तलाश करने के लिए बैठ जाती है और यहाँ पे हमारा एक्ट फोर जो है वो एंड हो जाता है। इसके बाद एक्ट फाइव स्टार्ट होता है। जब एक्ट फाइव स्टार्ट होता है ना हमारे पास, उसमें बताया जाता है कि मिसेस हिगिंस जो है ना अपने ड्राइंग रूम में बैठी होती है और उसके पास उसका बेटा आता है और बताता है कि जो एलिज़ा है ना वो भाग गई है। इसी ड्यूरेशन के अंदर ना जो एलिज़ा के फादर है ना वो आ जाते हैं और वो कहते हैं उन्होंने हिगिंस से बात करनी है। डू लिटिल जो है ना एक रिच मैन बन चुका होता है जिसको ना हिगिंस ने रिकमेंड किया होता है एक अमेरिकन मिलीनियर की पोस्ट के ऊपर, और उसकी डेथ के बाद जो है ना सारा का सारा पैसा डू लिटिल को मिल जाता है। ठीक है, अब डू लिटिल एक अमीर तरीन आदमी बन चुका है और वापस आया किसके पास, मिस्टर हिगन के पास आया है। हिगिंस को जो है ना सॉरी डू लिटिल को जो है ना अपने मिडिल Class बनना ठीक है पसंद नहीं है, ये हर मिनट से नफरत कर रहा है अपने, और कहता है कि इसकी मिस्ट्रेस जो है इसको फोर्स कर रही है शादी करने के लिए। लीजा जो है स्टेयर से नीचे आती है जो कि ना मिसेस हिगिंस का घर छोड़ के जा, जा रही होती है। हिगिंस जो है इसको देखकर बड़ा ज़्यादा हैरान होता है कि यह कहाँ से आई है, तो घर छोड़कर भाग गई थी। फिर जो डू लिटिल है ना वो इनवाइट करता है पिकरिंग को और मिसेस हिगिंस को अपनी वेडिंग के ऊपर, और ये हेनरी हिगिंस को और एलिज़ा को अकेले छोड़ जाते हैं बात करने के लिए। तब एलिज़ा जो है ना हिगिंस से कहती है कि she does not want to be treated like a pair of slippers, और Freddy जो है ना वो उसको लव लेटर्स लिखता है हर दिन, और ये Freddy के साथ रहेगी, उससे शादी कर लेगी। उसको कहती है कि मैं फोनेटिक्स जो है ना मैंने वो सीखी है तुमसे, तो मैं तुम्हारे वाले मेथड को अडॉप्ट करके टीच करूँगी, ठीक है, मैं फोनेटिक्स टीचर बन जाऊँगी तुम्हारी तरह की। जब ये कहती है ना तो फिर उसके बाद इस पर हिगिंस कहता है उसको the new stronger version of Eliza जो है ना, मुझे ये वर्जन पसंद है अलीज़ा का। और साथ में जो है ना अलीज़ा ये भी कहती है the difference between a lady and a flower girl is not in anything that she does but in how she is treated, ठीक है। और कहती है पिकरिंग जो है ना उसने हमेशा मुझे एक लेडी की तरह ट्रीट किया है, लेकिन हिगिंस तुमने मुझे हमेशा एक डर्ट की तरह ट्रीट किया है। फिर रिस्पॉन्स में हिगिंस कहता है he treats everyone like dirt. इसके लिए जो इसके बाद जो मिसेस हिगिंस हैं वो शादी की तैयारी के करके वापस आ जाती हैं। वो शादी के तैयार होने के बाद वो अपने साथ अलीज़ा को भी लेके जाती हैं। हिगिंस कहता है अलीज़ा से कि तुम उसके लिए उसका काम कर सकती हो, शॉपिंग वगैरह ये सारा कुछ काम करना। तो अलीज़ा जो है उसको फाइनल गुड बाय कहती है और वहाँ से निकल जाती है और उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस आ चुका होता है। और हिगिंस भी फील करता है कि जो अलीज़ा है वो इसके जितने भी कमांड्स हैं उनको फॉलो करेगी, फुल कॉन्फिडेंट फील करता है इसके अबाउट, कितनी भी कमांड कि जैसे उसने उसको एक लेडी बना दिया वो सब कुछ। फिर इसके बाद ड्रामा जो है वो ख़त्म हो जाता है और एपीलॉग के अंदर शाह जो है नरेट करता है कि इस स्टोरी की एंडिंग वैसे नहीं होती जैसे कि सिंड्रेला की कहानियों में होती थी, बल्कि इस स्टोरी की जो एंडिंग है वो एक रियलिस्टिक वे में होती है कि एलिज़ा जो है वो फेरी Freddy से शादी करती है और पिकरिंग के गिफ्ट के साथ एलिज़ा जो है वो एक फ्लावर शॉप खोल लेती है।
सिर्फ Clara है जो इस जो स्टेट ऑफ अफेयर्स है उससे बहुत ज़्यादा बॉदर्ड होती है और डिसाइड करती है कि that marriage will not help her own marriage proposal prospect. लेकिन ये फिर एच जी वेल्स को पढ़ना शुरू कर देती है और फर्नीचर शॉप के अंदर ये काम करना शुरू कर देती है, क्योंकि ये बहुत बड़ी फ़ैन होती है वेल्स की। तो इसको ये उम्मीद होती है कि जो वेल है ना एच जी वेल्स, ठीक है, कभी ना कभी तो इसकी मुलाकात कहीं ना कहीं उससे ज़रूर होगी, क्योंकि जिस की ये शॉप में काम कर रही है, ठीक है, वो भी फ़ैन है वेल्स की, एच जी वेल्स की। And on the other hand Freddy is not very practical and he and Eliza must take classes in bookkeeping to make their business a success. They do reach success and they live a fairly comfortable life. And here is the end of our play. तो हमने इस प्ले के अंदर देखा, प्रॉब्लम प्ले के तौर पे भी इसको डिस्कस किया गया, एजुकेशन का प्रॉब्लम, एक्सेंट का प्रॉब्लम, Language का प्रॉब्लम, ठीक है, और उसके अलावा फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, डिफरेंट प्रॉब्लम्स आए। हमने इसको अंदर प्ले के अंदर देखा कि मिडिल Class के ऊपर, ठीक है, उनकी मोरालिटी के ऊपर किस तरह कमेंट्स किए हैं, सटायर किया है इसके अंदर राइटर ने रोमांटिक एटीट्यूड टुवर्ड्स लाइफ के ऊपर। और जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हमारे इसके अंदर आता है हेनरी हिगिंस कहा जाता है और एलिजा डूलिटल कहा जाता है। ये दो कैरेक्टर हमारे पास इंपॉर्टेंट है जिनको हमने साथ साथ एनालिसिस कर लिया है, इंपॉर्टेंट थीम भी हमने देख लिया है। कुछ स्टेटमेंट है मैं आपको दिखा दूँ स्क्रीन के ऊपर, ये पेपर्स में अक्सर पूछी जाती हैं स्टेटमेंट्स, एज इट इज़ आती हैं। ये नंबर वन है, ये नंबर टू स्टेटमेंट है। तो अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट मैं दिखा देती हूँ आपको। ये number three statement as it is पूछी जाती है एग्जाम के अंदर। और उसके बाद जो है नंबर फोर स्टेटमेंट, ये भी एज इट इज़ पूछी जाती है एग्जाम के अंदर। जो ये नंबर फोर वाली स्टेटमेंट है ना, I care for life for humanity, ये बहुत रेयर पूछी जाती है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है ये नंबर फाइव, नंबर सिक्स, ये दोनों स्टेटमेंट्स भी एज इट इज़ एग्जाम्स के अंदर आती हैं और इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स है सारी की सारी। ये सारी स्टेटमेंट्स इंपॉर्टेंट जो मैं आपको वीडियो के एंड पे दिखा रही हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास number seven statements, most important statement है जो कि मोस्टली एग्जाम में पूछी जाती है। तो यहाँ पे हमारी वीडियो हुई complete. Thank you so much for watching this video. Please video को वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और वीडियो को शेयर भी करिएगा।
ये वीडियो बहुत ही मेहनत से बनाई गई हुई है, तो आपका एक शेयर हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।